हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चतुर्दशः पाठः पढ़ेंगे। First take out your text book and pencil. पाठ का नाम है अह आह च। अह और आह। सबसे पहले शब्दार्थ देखेंगे, पेज नंबर सेवेंटी नाइन। लीनः संलग्न तल्लीन, वांछति चाहता है चाहती है, को अपि कह प्लस अपि कोई भी, आनय लाओ, अह कष्ट सूचक अव्यय। जब कुछ कष्ट होता है तो मुंह से अचानक ये साउंड निकलता अह। आह ये भी पीड़ा सूचक अव्यय है। आने तुम लाने के लिए, निर्गच्छति निकलता है, इतस्ततः इधर उधर, धराम पृथ्वी को, प्राप्स्यति पाएगा, व्यथाम दुख को, सद्य तत्काल तुरंत, अर्पय दे दो, उद्घाटयति खोलता है, दशति डसती है काटती है, अतिच्चहे अति प्लस उच्चहे बहुत जोर से, चित्करोति चिल्लाता है। अब हम लेसन पढ़ेंगे। Keep your finger on the text book. अजीजः सरलः परिश्रमी च आसीत्। अजीजः अजीज पुल्लिंग करता है ये। सरलः सरल, परिश्रमी परिश्रमी मेहनती, च और, च मीन्स और, आसीत था। अस्ति स्तः संति प्रेजेंट टेंस और उसका क्या बनेगा पास्ट टेंस, आसीत आस्ताम आसन। अजीज सरल और परिश्रमी था। सः स्वामिनः एव सेवायां लीनः आसीत्। सः वह पुल्लिंग सर्वनाम है। स्वामिनः स्वामी की, एव ही ओनली, सेवायाम सेवा में, लीनः लीन लगा रहता था, आसीत था, वह से, आ, स्वामी की ही सेवा में लीन रहता था, लगा रहता था। एकदा सः गृहं गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति। एकदा एक बार, सः वह, गृहं घर को, गंतुम जाने के लिए, अवकाशम छुट्टी, अवकाश, वांछति चाहता है। एक बार वह घर जाने के लिए छुट्टी चाहता है। स्वामी चतुरः आसीत्। स्वामी चतुर था। सः चिंतयति, वह सोचता है। अजीजः इव न कोऽपि अन्यः कार्यकुशलः। अजीजः अजीज, इव लाइक समान, न नहीं, कोऽपि कोई भी, अन्यः दूसरा, कार्यकुशल कार्य में कुशल, परफेक्ट। अजीज के समान दूसरा कोई भी कार्य में कुशल नहीं है। एष अवकाशस्य अपि वेतनं ग्रहीष्यति। एष यह, अवकाशस्य अवकाश का, छुट्टी का, अपि भी, वेतनम वेतन पैसा, पगार सैलरी, ग्रहीष्यति ग्रहण करेगा। यह छुट्टी का भी वेतन ग्रहण करेगा। एवं चिंतयित्वा स्वामी कथयति। इस प्रकार चिंतयित्वा सोचकर, स्वामी स्वामी कथयति बोलता है। इस प्रकार सोचकर मालिक बोलता है। अहं तुभ्यम अवकाशस्य वेतनस्य च सर्वं धनं दास्यामि। मैं तुमको, तुभ्यम तुमको, अवकाशस्य अवकाश का षष्ठी एक वचन, काके की साइन लगेगा यहाँ पर। अहम तुभ्यम अवकाशस्य, मैं तुमको छुट्टी का, च और वेतनस्य सैलरी का, पगार का, सर्वम धनम दास्यामि, सब सारा धन दूंगा, दास्यामि दूंगा। परम एतदर्थम त्वं वस्तुद्वयम् आनय। परंतु एतदर्थम इसके लिए, त्वं तुम, वस्तुद्वयम दो वस्तुएं, आनय लाओ, परंतु इसके लिए तुम दो वस्तुएं लाओ। और वो कौन सी दो वस्तुएं हैं? अह आह च इति, अह और आह इस प्रकार, इति इस प्रकार, दस, टी एच यू एस दस, सेंटेंस के कंप्लीशन पर ये वर्ड यूज करते हैं। एतत् श्रुत्वा अजीजः वस्तुद्वयम् आनेतुं निर्गच्छति। Students keep your finger on text book. या एतत् श्रुत्वा यह सुनकर, अजीजः वस्तुद्वयं दो वस्तुएं, आनेतुम लाने के लिए, निर्गच्छति निकलता है। यह सुनकर अजीज दो वस्तुएं लाने के लिए निकलता है। सह इतस्ततः परिभ्रमति, वह इधर उधर, इतस्ततः इधर उधर, परिभ्रमति घूमता है, वह इधर उधर घूमता है। जनान पृच्छति, जनान लोगों को, पृच्छति पूछता है, लोगों को पूछता है, क्योंकि उसको तो कोई चीज़ पेंसिल, नोटबुक, टेबल, चेयर ऐसा कोई चीज़ लाने के लिए नहीं कहा गया है। उसको क्या कहा गया है? अह और आह लेके आओ। आकाशम पश्यति, आकाश को देखता है। धराम प्रार्थयति, धराम पृथ्वी को, धरती को, प्रार्थयति प्रार्थना करता है। परम सफलताम नैव प्राप्नोति, परंतु सफलता नैव, न प्लस एव, नहीं ही, प्राप्नोति पाता है, परंतु सफलता नहीं ही प्राप्त करता है। चिंतयति सोचता है। परिश्रमस्य धनं सः नैव प्राप्स्यति, परिश्रमस्य परिश्रम का, धनम धन, सह वह, नैव नहीं ही, प्राप्स्यति पाएगा, परिश्रम का धन वह नहीं ही पाएगा, क्योंकि उसे ये दो चीज़ें मिलेंगी नहीं, और यदि नहीं मिलेंगी तो उसका मालिक उसे न अवकाश का और न ही वेतन का धन उसे देगा। कुत्रचित् एका वृद्धा मिलति, कुत्रचित् कहीं पर, एका एक, वृद्धा बुढ़िया, मिलती मिलती है। अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों, वृद्धा स्त्रीलिंग है, इसीलिए इसका विशेषण भी क्या है, स्त्रीलिंग में लिया गया है। यदि यहाँ पर वृद्ध होता तो पुल्लिंग होगा, तो पुल्लिंग के लिए क्या लेंगे, एकः। नपुंसक लिंग होता कोई फलम होता, तो यहाँ पर क्या होता, एकम। तो यहाँ पर है कुत्रचित एका वृद्धा मिलती, कहीं पर एक बुढ़िया मिलती है। सह ताम सर्वाम व्यथाम श्रावयति, सह वह, ताम उसको, सर्वाम सभी सारी, व्यथाम दुख भरी बातें, श्रावयति सुनाता है, वह उसको सभी दुख भरी बातें सुनाता है। सा विचारयति, अब सा यहाँ पर स्त्रीलिंग है, वह विचारयति सोचती है। स्वामी अजीजाय धनम दातुम न इच्छति, स्वामी अजीजाय चतुर्थी एक वचन, अजीज को के लिए को, धनम धन, दातुम देना, न नहीं, इच्छति चाहता है, स्वामी अजीज को धन नहीं देना चाहता है। सा तम कथयति, वह उसको, तम मीन्स उसको, सहतौते तम, द्वितीय एक वचन, और इसका कारक चिन्ह क्या है, को। वह उसको कथयति कहती है, क्या कहती है, अहम तुभ्यम वस्तु द्वयं ददामि, मैं तुमको, तुभ्यम तुमको, वस्तु द्वयं दो वस्तुएं, ददामि देती हूँ। परम द्वयम एव बहुमूल्यकम वर्तते, परंतु द्वयम एव दोनों ही, बहुमूल्यकम बहुत ही मूल्यवान, वर्तते हैं, परंतु दोनों ही बहुत ही मूल्यवान हैं। प्रसन्नः सः स्वामिनः समीपे आगच्छति, प्रसन्न हुआ वह स्वामिनः समीपे स्वामी के समीप में, समीपे सप्तमी एक वचन में पर, स्वामी के समीप में या समीप पर आगच्छति आता है। अजीजम दृष्ट्वा स्वामी चकितः भवति, अजीजम अजीज को द्वितीय एक वचन, दृष्ट्वा देखकर, स्वामी स्वामी मालिक, चकितः चकित आश्चर्यचकित, भवति होता है। अजीजम दृष्ट्वा स्वामी चकितः भवति, अजीज को देखकर स्वामी चकित होता है। स्वामी शनैः शनैः पेटिकाम उद्घाटयति, स्वामी धीरे धीरे पेटिकाम बक्से को उद्घाटयति खोलता है। पेटिकायाम लघु पात्र द्वयम आसीत। अब यहाँ पर पेटिकायाम बालिका से बालिकायाम सप्तमी एक वचन, तो यहाँ पर पेटिकायाम बक्से में लघु पात्र द्वयम, लघु छोटा, पात्र मतलब बर्तन और द्वयम मतलब दो, दो छोटे बर्तन। आसीत, आसीत मतलब था होता है, पर यहाँ पर जब हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे तो क्या होगा? पेटिकायाम लघु पात्र द्वयम आसीत, बक्से में दो छोटे बर्तन थे। और यहाँ पे आसित इसलिए लिखा गया है क्योंकि लघु पात्र द्वयम एक वर्ड है, इसीलिए यहाँ पर आसित लिखा गया है। प्रथमं सः एकं लघु पात्रम उद्घाटयति। प्रथमं पहले, सः वह, एकम एक, लघु पात्रम छोटा बर्तन। अब यहाँ पर पात्रम नपुंसकलिंग है, इसीलिए एकम है। पहले वह एक छोटा बर्तन उद्घाटयति खोलता है। सहसा एका मधुमक्षिका निर्गच्छति, अचानक एक मधुमक्खी निकलती है, निर्गच्छति निकलती है। तस्य च हस्तं दशति, च और, और तस्य हस्तं दशति, और उसके हाथ को काटती है, डसती है। स्वामी उच्चैः वदति, अब जब उसको काटती है तो वह जोर से चिल्लाता है। स्वामी उच्चैः वदति, स्वामी जोर से वदति है। अह द्वितीयं लघु पात्रम उद्घाटयति, दूसरा छोटा बर्तन खोलता है। एका अन्या मक्षिका निर्गच्छति, एक दूसरी, अन्या दूसरी मक्षिका मक्खी। अब यहाँ पर मक्षिका स्त्रीलिंग है, इसीलिए उसका एडजेक्टिव अन्या, ये दूसरी दूसरा वर्ड यूज़ किया गया। और एका एक, एक दूसरी मक्खी निर्गच्छति निकलती है। यहाँ पर करेक्शन करेंगे बच्चों, यहाँ पर क्या होगा? सह है, यहाँ पर सा होगा, सा ललाटे दशति, क्योंकि स्त्रीलिंग है मक्षिका, तो यहाँ पर सा करेक्शन कर लो। सा ललाटे दशति, वह माथे पर डसती है। पीड़ितः सह अतिशय चित्त करोति, पीड़ित वह, अति उच्चैः बहुत ज़ोर से चित्करोति चिल्लाता है। आह इति, आह इस प्रकार। पहली मक्खी काटती है तो अह और दूसरी मक्खी काटती है तो आह। इस प्रकार उसे अह भी मिल गया और आह भी मिल गया। अजीजः सफलः आसीत्। अजीज सफल था। पास्ट टेंस आसीत्। स्वामी तस्मै अवकाशस्य वेतनस्य च पूर्णं धनं ददाति। स्वामी उसको अवकाशस्य छुट्टी का, च और वेतनस्य पगार का, सैलरी का, पूर्णम पूरा, धनम धन, ददाती देता है। स्वामी उसको छुट्टी का और वेतन का पूरा धन देता है। इस तरह से हमारा यह चतुर्दश पाठ कंप्लीट हुआ। आप जब वीडियो देखेंगे तो टेक्स्ट बुक को सामने रखेंगे और एक एक वर्ड का ट्रांसलेशन यहाँ पर आपको बता रखा है और ट्रांसलेशन आपको पीडीएफ में भी दे रखा है, क्वेश्चन आंसर्स दे रखे हैं। और जब आप इसका ट्रांसलेशन लिखेंगे तो एक लाइन संस्कृत लिखेंगे और फिर उसका हिंदी लिखेंगे पीडीएफ में से देखकर। Thank you students.